जूट बोलना भी अपनी आप में एक कला है मोनुपलेट करने की छमता बहुत जबरजस्ट होनी चाहिए अगर आपको मोनुपलेट करना नहीं आता है इस दुनिया में तो बहुत कम सक्सेस होंगे क्योंकि आज के वक्त में सबसे बड़ा गुना यह है कि आप बेगुना है हिटलर ने कहा था अगर एक जूट को सो बार बोलने लगेगा तो वो क्या हो जाएगा सच इसका एकजमपल आपको देखते है भारत आजाद हुआ 1947 में लेकिन क्या हमको सत्ता मिल गई थी 1947 अंतरीम सरकार मिली थी लॉड माउंट बेटन के देखरेक में काम कर रहे है भारत में चुनाओ पहली बार कब हुआ 1951 से चलू हुआ 1951 संबिधान लग हुआ 1950 1951 में पहली बार चुनाओ हुआ 70 साल क्या हो गया 70 साल 70 साल में मोदी जी केतना है 6 साल अटल भी अरिवाच बही 6 साल मुरार जी दे साई 2 साल यानि मोटा मोटी 15 साल कुछ और ने लोगों ने भी सासन किया और अभी TV डिवेट में एक बात जरूर सुन देंगे 70 साल से कॉंग्रेस लूट रही है 70 साल से लूट रही है अरी भाई साब 70 साल से मतलब इसमें मोदी जी भी आ जाते है इसमें अटल भी अरिवाच में ही आ जाते है इसमें मुरार जी दे साई आ जाते है और हद देखिए गधों ने अभी तक ध्यान नहीं दिया कि 70 साल जोड कहां से रहरे गधा कहीं का सब चौगदा से तम हो दिये जी हैं कि जिसके अंदर आज के वक्त में मनुपलेट करने की छमता है अपनी बातों को मजबूती से रखने की छमता है वही जीतेगा इसे समाले में यानि अभी क्या है कि आपको बात करने की जमता आ जाए तो आप समझे आप बताओं उन गधों को पते नहीं है इसलिए कॉंग्रेस वालों का यह हाल हुआ है गलत नहीं हुआ है वो इस लाइक हैं उनको यह नहीं पता कि हम 70 साल सासन नहीं किये हैं अबेचारा गरी सुनता है आगर हमको कोई कहेगा खांसर पचास साल से पढ़ा रहे हैं पचास साल से हम कहें ने आपको यह पता रहे हैं कि किस तरह से क्या किया इता है हिटलर ने ये नीती को अपना आता एक जूट को अगर सौ बार बोलिएगा तो क्या आजाता है वो सच लगने लगता है जैसे आप लोग को ये सच लगने लगता होगा कि लड़कियों को दिमाग कम होता है सच लगता है कि नहीं लगता है क्योंकि एक जूट को कितनी बार बोला जा रहा है सौ बार इसलिए आप लोग को भी अब बिलीब होने लगता होगा है कहीं न कहीं हम हैं